शिव महा पुरान की कथा करती है, तीन ब्रक्ष, तीन पशु, तीन पक्षी, और तीन जलचर पित्रों के तुल्य होते हैं, बहुत ध्यान देना शिव महा पुरान की, इस पित्र शान्ती, शिव महा पुरान को जो आप सुन रहे होने मिशारणे से बहुत ध्यान से, पित्र दोश है, इसके लख्षण की है, घर में अशान्ती होना, घर में चार-पाँच लोग रहे हैं, जरा-जरा सी बात में क्लेश हो, समझे लोग पित्र दोश हैं, पित्र दोश, एक रुपया कमा कर लाओ, सवा रुपय खर्च हो, खूब पैसा आए, हाथ में दिखे ही नहीं, समझ लेना पित्र दोश, चार गिन दुपान अच्छी चले, बाकी के समय बेटना पड़े, समझ लेना पित्र दोश, गर में बच्चे चिड़े हो जाएं, गलस संगती में डूब जाएं, समझ लो चिड़े हो रहे हैं, पित्र दोश, गर के बच्चे माता पिता का आदर ना करें, सम्मान ना करें, तेज आवाज में बात करें, समझ लो पित्र दोश, पित्र दोश मालूम पड़े और इतने से भी अगर आपनी समझ सकते परिवार पर कोई एक व्यक्ति जब जब भोजन करने वेटे तब तब उसकी ठाली में बाल आए भले वो होटल में खाए तो भी बाल जाए वो कई खाना खा रहे तो बाल जा आठ पंद्रा दिन में चार द अब कुछ मांग रहे पित्रा आप से कुछ चाहते हैं क्योंकि पित्र बोलते नहीं आता केवल घर का वुद्धी जब भोजन करने सब अच्छे से बनाया सब अछे से सब अच्छे से खरा और फीवी ताली में बार बाल बाल आए जरसे पड़िए परिवार को बीच्छी ब बाल पानी पीएगा तो आज़ेगा, कुछ खाएगा तो वाल आज़ेगा, आठ दिन में, पंदर दिन में, छे दिनों के बोजन में बाल आएगा, समझ लो पित्र कुछ कहना चाहँ, पित्र कुछ बताना चाहँ, कुछ बढ़न करना चाहँ, घर में, अगर आप उस्ते में इस समस्ते तो घर में बेठे बेठे एकदम गंद आने लगा, आठ दिन में, चार दिन में, छे दिन में, ना जाना कौन सी गंद की, बद्वूसी आ रही है, कोई गंद आ रही है, कोई सुगंद सी आ रही है, कोई ग कि अगर दोशे पैसे नहीं नहीं पिक रही पीपल के पत्ते पर श्राद पक्ष की एकादशी के दे और दोदशी के पीपल के पत्ते पर शेहद की साथ बिंदियां लगा दीजिए उसी पर चंदन लगा दीजिए साथ आखे चावल सपे चावल इस पे रख दीजिए एक जो थोड़ी थोड़ी काली तिल उस पे रख दीजिए अपने पूरवजों का नाम लेकर पित्रों का इस्तिमन करकर गोत बोलकर नाम बोलकर बेहते हुए पानी में उस पत्ते को छोड़ दीजिए यह केवल श्रात पक्ष महोगा एका दशी पित्ती बेहते पानी में छोड़ दीजिए जिंदगी में कभी संपदा की कमी नहीं आई केवल बढ़के पत्ते के ऊपर बढ़के पत्ता उस पर काली तिल और जों 21 वार उतार कर जो वेक्ती बहुत बिमार पड़ा रहता हो तो बढ़के पत्ते पर काली तिल और जों रख कर पित्रों का इस्तिमन करकर नौनी तिथी के दिन 21 वार उतार कर बहते पानी में डाल द आपको रोग नहीं आएगा विमारी नहीं आएगा कि शिव महा कुरान का भागवान शिव आनंद गी राश्व तो तीन ब्रग्ष तीन पशु तीन पच्छी और तीन जल्च जल्च एसे हैं जिनको पित्र माना ना तो तीन ब्रग्ष कौन-कौन से हैं शास्तक्रता है पहला पीपल, दूसरा बरगरग्ष बड़ और तीसरे बेल पत्प, इन तीन ब्रग्ष के नीचे श्राइट कंप्च में पित्रों का न्वास हो जाजा जा, इन तीन ब्रग्षों के तिन ब्रग्ष पित्रों के तुल्हें पहला पीपल, दूसरा बटबरक्ष, तीसरा बिलपतर करक्ष, बिलपतर करक्ष, कभी अनायास श्राग पक्ष में, आप कुछ भी ना कर पाएं, कुछ भी ना कर सकते हों, तो एक पत्ते के ऊपर, कोई सावी पत्ता ले लो, चाय पान का ले ओ, कोई भी पत्ते के ऊपर, एक उड़ी, थोड़ा मीठा, थोड़ा नमकीन, रखकर, अपनी कामना करकर, अपने पूरवजों के लिए, इन तीन व्रच्च के नीमें, सोला स्राथ में, किसी वी एक दिन, आ आपको भोजन को रखकर आजाए, अपनी कामना करकर, सुक्कन भहो होगा, पित्रों के शान्ति में, तीन व्रच्च पित्रों के तुल्ने हैं, तीन पक्छी पित्रों के तुल्ने हैं, कवा, हंस और गरुण, एक कवा, और एक स्वान, कुत्ता, ये दो ऐसे होते हैं, जिन को 20 मिनिक पहले, आदे गंते पहले, एक दिन पहले, 24 गंते पहले, 48 गंते पहले, क्या होने वाला होता है, कवा को और स्वान को भान हो जाता, क्यों? क्योंकि ये यम लोक में, जहां यमराज निमास करते हैं, स्वान और कवा, उसे जिसान का भाद ग्रण करते हैं, और इनको ये ज्यान, पूर्व से, यमराज से प्राप्त होता रहता है। पूर्व वहान हो रहता है और एक तो यह घटने वाली होती है तो पूता रोने लगता है कोई घटने इस आरा हapan कोई आ रहा है तो कोउवा आईगा है कोई भायों सुचक थो कवा आद यजा दर्वाजे है उसका पित्रों के तुल्ब पक्षियों में कववा हंस और गरूनु यह पित्रों के तुल्ब जो अधोगती में मर जाते हैं जिनको पिंड नहीं मिलता, तरपड नहीं होता, ब्रामन का बोज नहीं मिल पाता, जो मर जाते हैं, जिनका नितिम संसकार तक नहीं होता, जिनकी गती विगड़ जाती है, ऐसे जीव कव्य के अंश में प्रगट होते हैं, जो क्यों नफल लेकर जाते हैं, पित्र लोक में हंस के अंग्स में डाल दिया जाता है मारा फिर अगला वर्णन पिया तीन पश्व कुत्ता गाए और हाथी ये पित्रों के तुल्य होते है शिव महापुरान की कथा कहती है अगर श्राग्द पक्ष में गया नहीं जा सकते तो गाय के मुख में गयासुर ने बर दिया था कि गाय के मुख में अगर कोई गया नहीं आपाएगा तो गयासुर सोला दिन गाय के मुख में निवास करेगा और गाय के मुख में श्राग्द के समय पर अगर कोई रोटी देगा श्राग्द के समय पर जो भाग देगा उसको पिंड़ करने का पुन्धफल प्राप्त होगा यह गया स्बैक वर्ष गौमाट कीभिय था तो गाए के मुख में सोला दिन तक गया च्छेचर का पुंड़ भाग प्राप्त होगा पुत्ता गाय और हाद स्वान को रोटी क्यों देते हैं क्योंकि स्वान पित्रों को अपना भाग परदान कर देते हैं स्वान वागता नहीं है चुका देता है फिर फिर तीन जलचर है महारा जो पित्रों के तुल्ले हैं मचली कचुवा और नाप। तिंड जो बनाये जता है वो पानी दिया जाता है। मचली जिसको पाती है वो फित्रों को प्राप्रा होता है। कचुवा। श्रावन के मिसे 16 श्राद के अंतरगत कचुवा यदि आपके दिये और भाग को पा लेता है। तो वो जीव उसी समय पर तर लगा और महाराइब नाग वो श्यू महापुरान की कथा करती है तीन ब्रक्ष तीन पशू तीन पक्षी और तीन जलज़़़ पित्रों के तुल्य होते हैं बहुत ध्यान देना श्यू महापुराण की इस पित्र शांती श्यू महापुराण की जो आप सुन रहे होने मिशारण से बहुत ध्यान से सुन पित्र दोश है इसके लख्षण के घर में अशांती होना घर में चार पांच लोग रहे हैं जरा जरा सी बात में क्लेश हो समय लो पित्रदोश एक रुपया कमा कर लाओ सवा रुपय खर्च हो फोब पैसा आए हाथ में दिखे ही नहीं समझ लेना पित्रदोश चार दिन दुखान अच्छी चले बागी के समय बेटना पड़े समझ लेना पित्रदोश घर में बच्चे चिर्चिड हो जाएं गलत संगती में दूब जाएं समझ लो चिर्चिड हो रहा हैं पित्रदोश घर के बच्चे माता पिता का आधर ना करें सम्मान google ना करें तेग बााज में बात करें समय लो पित्रदोश पित्रदोश मालूँ पड़े लीतने से भी आपनी समझ सकहें परीवार कर Jud na तब तब उसकी फाली तो भी मालगा ठाया थाली के आपकी फाली के बोजन में आगर निकल रहा है के समझ लिधे लिना कि सभी दिभी तसे चाहिते हैं, क्योंकि पित्र बोलते नहीं आता केवल घर का व्यक्ति जब भोजन करने बेटे का सब अच्छे से बनाया सब अच्छे से करा फिर भी थाली में अगर बाल निकल रहा है और कोई व्यक्ति ऐसा होता है जिसकी थाली में बार बार बाल आता है वो किते ही केले पत्नी को भी के द पित्र कुछ बचाना चाहिए। कुछ वर्णा चाहिए। घर में अगर आप उससे में इसमस्त से तो घर में बेठे-बेठे एकदम गंद आने लगे। 8 डिन में, 4 दिन में, 6 दिन में ना जाना है, कौन सी गंद की बद्वुसी आहरे喜ा.. कोई गंद आ रहे, कोई सुगंद सी आ हरेется.. समझे लोग मज़ों पित्र की छाया पड़ रही है, पित्र कुछ मांघ रहे है.. 8 दिन में, 15 दिन में.. कोई भी आगर आपको नहीं आएगा तो को दूसरा के गर आज घर में वेसी गंद क्यों आ रही है कोई आपकर देगा गंद क्यों आ रहे हैं उसका समतलबे पित्र आपसे कुछ मांग दो है कुछ कहना चाहिए कुछ मत पर हो आगर ज़्यादा लगता है कि हमारे घर में पित्र दोशे पैसे नहीं आ रहा है लच्मी नहीं पिक रही पीपल के पत्ते पर श्राद पक्च की एकाद शीखे दे और दोद शीखे दे पीपल के पत्ते पर शेहद की साथ बिंदियां लगा दीजिए उसी पर चंदन लगा दीजिए साथ आखे चावल सपे चावल उसपे रख दीजिए एक जों थोड़ी थोड़ी काली तिल उसपे रख दीजिए अपने पूर्वजों का नाम लेकर पित्रों का इस्टमन करकर गोत बोलकर नाम बोलकर बेहते हुए पानी में उस पत्ते को छोड़ दीजिए ये केवल श्राद पक्च महोगा एका दशी पित्ति बेहते पानी में छोड़ दीजिए जिंदकी में कभी संपदा की कमी नहीं अगर जादा रोग है तो श्राद पक्च की नौनी दिखी के समय पर केवल बढ़के पत्ते के ऊपर बढ़के पत्ता उस पर काली तिल और जों एककीस वार उतार तर जो देखी बहुत बिमार पड़ा रेता हो रहती हो तो बढ़के पत्ते पर काली तिल और जों काली तिल और जों रख कर पित्रों का इसमेंड करकर नौनी तिथी के दिन 21 बार उतार कर बहते पानी में डाल दो या पीपल के पेड के निंचे रख दो बिमारी समाप तो हो जाएगी रोग नहीं गहर सकता अगले शराग तक लिखकर रखना कि इस पारी को करा किस तिथी को क करा अगली थी तक आनना आपको रोग नहीं आए आए गाए विमारी नहीं ऐसा नहीं की शिव महाब कुराण का भागवान शिव आनंदक्त तो तीन निवग त यसे हैं इसे जिन को पित्र माना नहीं तो तीन बरक्ष कौन कौन से हैं शास पार करता है पहला प्ल दूसरा ब दीसरा बिल पत्प इन तीन ब्रक्ष के निएंचे श्राद्पक्ष में पित्रों का निवासुजा जा रहा तेन व्रक्ष पित्रों के तुल्य हैं पहला पीपल दूसरा ब्रक्ष तीसरा बिल पत्रक्ष कभी अनायास श्राग पक्ष में आप कुछ भी ना कर सकते हो तो एक पत्ते के ऊपर कोई सावी पत्ता ले लो चाहे पान का लेो कोई पत्ते के ऊपर एक कूडी थोड़ा मीठा थोड़ा नमकीन रख़़़पनी काम ना करकर अपने पूर पित्रों के तुल्य हैं तीन पक्षी पित्रों के तुल्य हैं कव्वा हंस और गरून एक कव्वा और एक स्वान कुत्ता ये दो ऐसे होते हैं जिनको 20 मिन पहले आदे घंटे पहले एक दिन पहले 24 घंटे पहले 48 घंटे पहले क्या होने वाला होता है कव्वे को और स्वान को भान हो जाता क्यों क्यों क्योंकि ये यम लोक में जहां यमराज निवास करते हैं स्वान और कव्वा उसी स्थान का भाग ग्रण करते हैं और इनको ये ज्ञान पूर्व से यमराज से प्राप्त होता रहता है कोई घटना घटने वाली होती है कि कता रोने लगा मैंगा प्रवाजे पर केसे उसका भी भाने आटारी पर कव्वा कहां बिठा है किस इस्थान पर कव्वा विराज माने उसका भी भाव मारे आउसासा में बढ़ना प्रवाजे पित्रों के तुल्य। पक्षियों में कव्वा हंस और गनुद। ये पित्रों के तुल्य। जो अधो गती में मर जाते हैं। जिनको पिंड नहीं मिलता, तरपंड नहीं होता, ब्रामन का बोज नहीं मिल पाता, जो मर जाते हैं, जिनका नितिम संसकार तक नहीं होता, जिनकी गती विगड़ जाती है, ऐसे जीव कववे के अंश में प्रगट होते हैं गुखुन अखल लेकर जाते हैं पितर लोज में जगा नहीं हो थी बेउंथ में जगा कहीं अगर घजगा नहीं हैं देव लोज में तो इंको खुवे के अंस में गरून के हंस में जा जाता है मारा फिर अगला वर्णन किया तीन पशु कुत्ता गाय और हाथी ये पिप्तरों के तुल्य होते है शिव महापुरान की कथा कहती है अगर श्राद पक्ष में गया नहीं जा सकते तो गाय के मुख में गयासुर ने बर दिया था कि गाय के मुख में अगर कोई गया नहीं आपाएगा तो गयासुर सोला दिन गाय के मुख में निवास करेगा और गाय के मुख में श्राद के समय पर अगर कोई रोटी देगा श्राद के समय पर जो भाग देगा उसको गया जी पिंड करने का पुन्य फल प्राप्त होगा, यह गया सुर का वर्थ कव्माता के विए था, तो गया के मुख में 16 दिन तक गया छेचर का पुंड का भाग प्राप्त होड़ दो, कुट्ता, गाय और हग, स्वान को रोटी क्यों देते हैं, क्योंकि स्वान पित्रों को अपना भाग परदान कर देते हैं, स्वान बागता नहीं है, चुका देते हैं, फिर, तीन जलचर है महारा, जो पित्रों के तुल्ले हैं, मचली, कच्छुवा और नाप, पिंड जो बनाये जाता है, वो पानी में दिया जाता है, मचली जिसको पाती है, वो पित्रों को प्राप्रा होता है, कच्छुवा, श्रावन के में इस सोला श्राद के अंतरगत, कच्छुवा यदि आपके दिये हुए भाग को पा लेता है, तो वो जीव उसी समय पर तर लगा, और महारा नाप, वो श्युमाहा पुरान की कखा खती है, तीन ब्रक्ष, तीन पशुव, तीन पक्षी, और तीन जलज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ पित्र दोश है इसके लख्षण क्या है घर में अश्छान्थी होना घर में चार-पाँच लोग रहे हैं जरा-जरा सी बात में क्लेश हो समझ लो पित्र दोश पित्र दोश एक रुपया कमा कर लाओ सवा रुपय खर्च हो हो पैसा है हाथ में दिखे ही नहीं समझ लेना पित्र दोश चार दिन दुपान अच्छी चले बागी के समय बेटना पड़े समझ लेना पित्र दोश घर में बच्चे चिर्चिड हो जाएं गलस संगती में डूग जाएं समझ लो चिर्चिड हो रहे हैं पित्र दोश घर के ब किसे हैं अगर आपनी समझ सकतें परिवार कर पोई एक व्यक्ति जब-जब भोजन करने वेटें तब तब उसकी ठाली में बाल आए भले वो होटल में खाय तो भी बाल जाए वह कहना खा रहे तो बाल जाए आठ पंद्रा दिन में चार दिन में तीन दिन में दो दिन में छे थाली के भोजन में अगर बाव निकल रहा है केश, निकल रहा है, समझ लिना कि पित्र आप से कुछ चाहते हैं क्वी फाली वाल निकल रहा है और कोई व्यक्ति इसा होता है जिसकी खाली में बार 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 आ घए आगा हूप होतल में खायगा तो बाला जागा अचान кी पानी प्राइगा तो आज़ागा तो बाला तक ने च्छे दिन उसका दो बोउज़न में बाला जाएगा समझे पित्र कुछ बताना चाहएगाा तो चोस बेना चाहएगा जो पाना तो पित्र कुछ मांगों आपको नहीं आएगा तो कोई दूसरा के गर में यह सी गंद क्यों आ रहे हैं कोई आधर कर देगा गंद क्यों आ रहे हैं उसका समत्रब पित्र आख से कुछ मांगों कुछ कहना अचा है अगर जादा लगता है कि हमारे गर में पित्र दोशे पैसे नहीं आ रहा है लच्मी नहीं ठिक रही पीपल के पत्ते पर श्राद पक्च की एकादशी के दे और दोदशी के दे पीपल के पत्ते पर शेहद की साथ बिंदियां लगा दीजिए उसी पर चंदन लगा दीजिए साथ आखे चावल सपे चावल इस पे रख दीजिए एक जों थोड़ी थोड़ी काली तिल उस पे रख दीजिए अपने पूर्वजों का नाम लेकर पित्रों का सिमन करकर गोत बोलकर नाम बोलकर बेखे हुए पानी में इस पत्ते को छोड़ दीजिए ये केवल श्रात पक्षम होगा एका दशी तिती देगे बेते पानी में छोड़ देगे जिंदगी में कभी संपधा की कमी नहीं आईगी पित्र आशिरवाद देखर जरूर जाएंगे ये पक्षा है श्यू महापुराण तहती अगर ज्यादा रोग है विमारी है तो श्रात पक्ष की नौनी दिखी के समय पर केवल बढ़के पत्ते के ऊपर बढ़के पत्ते पर काली तिल और जों रखकर पित्रों का करकर नौनी तिथी के दिन 21 वारुतार कर बहते पानी में डाल दो या पीपल के पेड़ के निचे रख दो विमारी समाप को हो जाएगी रोग नहीं घर सा अगले श्रात तक लिख कर रखना कि इस पारी को करा किस तिथी को करा अगली तिथी तक जानना आपको रोग नहीं बिमारी नहीं है कश्ट नहीं नहीं है शिव महापुरान का भगवान शिव आनंद की राश्य तो तीन ब्रग्ष तीन पशू तीन पच्छी और तीन जलचा यसे हैं जिनको पित्रमाना ना तो तीन ब्रग्ष कौन-कौन से हैं शास पर करता है पहला पीपल दूसरा ब्रग्ष बड़ और तीसरा बिलबपल इन तीन ब्रग्ष के नीचे श्राद पक्ष में पित्रों का निवास हुजा जाए इन तीन ब्रग्ष पित्रों के तुल्ले हैं पहला पीपल दूसरा बड़ ब्रग्ष तीसरा बिलबपल करता कभी अनायास श्राग पक्ष में आप कुछ मीना कर पाएं कुछ मीना कर सकते हो तो एक पत्ते के ऊपर कोई सभी पत्ता ले लो चाहे पान का लेो कोई पत्ते के ऊपर एक उड़ी थोड़ा मीठा थोड़ा नमकीन रखकर अपने पूर वजहों के लिए इन तीन व्रक्ष के नीजे सोला स्राथ में किसी वी एक दिन आपको भोजन को रखकर आजाएं अपनी काम ना करकर सुप्तन भहो होगा पित्रों को शांति में तीन व्रक्ष पित्रों के तुल्ले हैं तीन पक्षी पित्रों के तुल्ले हैं कववा हंस और गरूर एक कववा और एक स्वान पुत्ता ये दो ऐसे होते हैं जिनको बीस मिन पहले आदे घंटे पहले एक दिन पहले चोविस घंटे पहले आर पालिस घंटे पहले क्या होने वाला होता है कववे को और स्वान को भान हो जाता क्यों क्यों क्योंकि यह यम लोक में जहां यमराज निवास करते हैं स्वान और कववा उस सिसान का भाग द्रहन करते हैं और इनको ये ज्ञान पूर्व से यमराज से प्राप्त होता रहता है पुर्व वह अपटा प्राप्त होता रहेता एक होवा कोई क्योजों कोई घचना घचन Wallace उनने वाली होती ही पुट्ता रोने लगता है तीन पक्ष, तीन ब्रग्रट, पित्रों के तुल्डे, पक्षियों में कववा, हंस और गरुनू, ये पित्रों के तुल्डे, जो अदोगती में मर जाते हैं, जिनको पिंड नहीं मिलता, तरपन नहीं होता, ब्रामन का बोज नहीं मिल पाता, जो मर जाते हैं, जिनका अंतिम संसकार तक नहीं होता जिनकी गती विगड़ जाती है ऐसे जीव कव्य के अंश में प्रगट होते हैं जो क्यों नफल लेकर जाते हैं पित्र लोक में जगा नहीं होती बेकुंठ में जगा नहीं होती कहीं अगर जगा नहीं है देव लोक में तो इनको कव्य के अंग्षमें गरुन के अंग्षमें या हंस के अंग्षमें डाल दिया जाता है फिर अगला वर्णन की या तीन पशु कुत्ता गाए और हाथी ये पित्रों के तुल्य होते शिव महा पुरान की कथा कहती है अगर श्राद पक्ष में गया नहीं जा सकते तो गाय के मुख में गया सुर्ड के समय पर अगर कोई रोटी देगा श्राद के समय पर जो भाग देगा उसको गया जी में पिंड करने का पुन्य फल प्राप्त होगा यह गया सुरकवर गवमाता के विए था तो गाये के मुख में सुला दिन कक गया छेत्फर का पंड्र भाग रप्त होगा ड़ाक। कुतप स्वान को रोटी प्रों कीं कि मेंुक्स फीट्रों को अपना भाग प्राप्डाया इंस प्जिग वग्रत्ता नहीं है पिंड जो बनाये जाता है वो पानी में दिया जाता है मचली इसको पाती यह वो पित्रों को प्राप्रा होता है कच्छुआ इस सोला श्राद के अंतरगर कच्छुआ यदि आपके दिये हुए भाग को पा लेता है तो वो जीव उसी समय प्तर लागा और महाराद नाग वो